Hello everyone, myself CA Kajal Derolia. उम्मीद करते हैं सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। हम अपनी एक सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं जहां हम Financial Accounting से रिलेटेड बहुत सारे MCQs discuss करेंगे। एंड इन MCQs की बात करें तो ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे आपके CMA Foundation के एग्ज़ाम को क्लियर करने में, M.Com entrance exam clear करने में और Bcom entrance exam clear करने में। Bcom M.Com entrance exam आप किसी भी यूनिवर्सिटी का दो, हर यूनिवर्सिटी के एग्जाम में Financial Accounting के MCQs cover करते ही करते हैं। और हमने ये जो अपनी सीरीज़ आज स्टार्ट की है, यहाँ हम Financial Accounting के कम से कम 5000 क्वेश्चंस, that is 5000 MCQs का discussion करने वाले हैं। एक क्लास में नो डाउट 5000 क्वेश्चंस डिस्कस करना पॉसिबल नहीं है, बट जो हम क्लास अपलोड करेंगे ना, एक क्लास में हमारे पास 100 क्वेश्चंस के discussion होंगे और ऐसे करके हम ऑलमोस्ट 50 क्लासेस अपडेट करेंगे। तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं Bcom M.Com entrance के पॉइंट ऑफ व्यू से and CMA Foundation exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम अपना आज का सेशन, जहां हम हर एक क्वेश्चन को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं और फिर अकॉर्डिंगली उसका आंसर देखेंगे। अब हम स्टार्ट करें MCQs on Financial Accounting और इस पूरी की पूरी क्लास में हमने 100 क्वेश्चंस डिस्कस करना है। तो चलो हमारा पहला क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, the valuation procedure for stock is cost और NRV whichever is lower, the procedure follows as per. अब देखो, अगर हम लोग स्टॉक का वैल्यूएशन करते हैं तो हम सबको पता है कि जब हम लोग क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन करते हैं तो उसका वैल्यूएशन होता है एट कॉस्ट प्राइस और NRV whichever is lower. ये तो कॉन्सेप्ट सबको पता है, बट ये किसकी वजह से होता है? ये होता है due to conservatism concept, that is A. अब कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट क्या है ये भी समझ लेते हैं। कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो कि कहता है कि अगर फ्यूचर में कोई एंटिसिपेटेड लॉसेस के बारे में आपको पता है तो आप उसको बुक्स में रिकॉर्ड करो, बट अगर आपको कोई प्रॉफिट दिख रहा है, that is आपको अपने फर्म में, अपने बिजनेस में पता है कि फ्यूचर में, that is आने वाले ईयर्स में कोई प्रॉफिट होने वाला है, that is anticipated profit, तो आप उसको इग्नोर कर दो और उसको बुक्स में रिकॉर्ड मत करो। उसको बुक्स में तब रिकॉर्ड करेंगे जब वो प्रॉफिट एक्चुअल में रियलाइज होगा। बट लॉसेस के लिए इनका कहना है कि अगर हमें उम्मीद है कि कोई लॉस होने वाला है तो हम उसको बुक्स में तुरंत रिकॉर्ड करते हैं। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है जो तुम लोग प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट बनाते हो। हम सबको पता है कि हम लोग डेटर्स के लिए प्रोविजन बनाते हैं, बट ये प्रोविजन क्यों बनाते हैं बेटा? Let's say हमारा एक फर्म है, जहां एक इंडिविजुअल एक्स है और एक्स ने पिछले साल 50,000 में से हमें सिर्फ 40,000 रिटर्न किया था और 10,000 वो किसी वजह से नहीं दे पाया, तो हमें पता है कि 20% का कहीं ना कहीं लॉस होगा। नेक्स्ट ईयर फिर मान लो एक्स ने हमसे उधार लिया, तो हमें पता है ना कि इसका जो पास्ट एक्सपीरियंस है उसके बेसिस पे 20% पैसा डूब सकता है। तो ये जो लॉस है जो फ्यूचर में हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, इसको हम ट्रीट करते हैं as provision for doubtful debt. और इसका रीज़न क्या होता है बेटा? कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट। अब आप लोग बोलोगे मैम कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट तो कहता है कि एंटिसिपेटेड लॉस को आप बुक्स में रिकॉर्ड करिए, तो कॉस्ट और एनआरवी which ever is lower में ये कॉन्सेप्ट कहाँ है देख लो। लेट्स से अगर हमारी कॉस्ट प्राइस 10 है and market price that is NRV 12 है, तो हम लोग किस पे रिकॉर्ड करेंगे? 10 पे। ऐसा क्यों? क्योंकि 10 रुपये का सामान हमें पता है कि हम मार्केट में कितने पे बेचने वाले हैं, 12 पे, तो यहाँ पे क्या है, 2 रुपये का प्रॉफिट है। तो हम क्या कर रहे हैं, प्रॉफिट को इग्नोर कर रहे हैं और कॉस्ट पे बुक्स में रिकॉर्ड कर रहे हैं, जैसा कि कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट कहता है। एंड दूसरा, लेट्स से हमारा कॉस्ट प्राइस 10 है और मार्केट प्राइस 8 है, तो हम कितने पे रिकॉर्ड करेंगे बेटा, 8 पे, क्योंकि हमें दिख रहा है कि हम 10 रुपये का सामान कितने पे बेचने वाले हैं, 8 पे। इसका मतलब मेरा 2 रुपये का लॉस है, और क्योंकि ये 2 रुपये का लॉस हमें दिख रहा है इसलिए हम 10 पे ना रिकॉर्ड करके सीधे सीधे क्या कर रहे हैं, 8 पे रिकॉर्ड कर रहे हैं कि जो चीज़ बनाने में हमें 10 रुपये लगा है उसको हम बेचेंगे कितने पे, 8 पे। तो हम इस 2 रुपये के लिए अपनी बुक्स को आज ही से रेडी कर रहे हैं। क्लियर? तो उसका करेक्ट आंसर होगा ए, कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट। देखेंगे next, credit balance in cash book means. अब देखो अगर हम लोग कैश बुक की बात करें, पासबुक नहीं पूछा है तो पासबुक नहीं बता रहे, ये डेबिट बैलेंस है, ये क्रेडिट बैलेंस है, इसको पॉजिटिव बैलेंस कहते हैं, इसको नेगेटिव, और क्या कहते हैं ये भी देख लो, इसको कहते हैं फेवरेबल बैलेंस, ये अनफेवरेबल बैलेंस है। इसके अलावा ये होता है हमारा बैंक बैलेंस, एंड इस साइड को, क्रेडिट साइड को हम लोग क्या कहते हैं, बैंक ओडी बैलेंस। क्लियर? तो देखो हमारे पास ऑप्शन दिया है डी, बैंक ओवरड्राफ्ट, क्योंकि ये नेगेटिव बैलेंस है। Next, noting charges are paid by. सबसे पहले समझते हैं व्हाट इज नोटिंग चार्जेस। अब देखो नोटिंग चार्जेस में क्या होता है कि जब हम लोग बिल्स ऑफ एक्सचेंज की बात करते हैं तो दो पार्टी है, let's say A and B, ये सेलर है, ये बायर है। अगर इसने क्रेडिट पे गुड्स सेल किया है किसको, बी को, तो बी एक बिल देता है, तो ये अपनी बुक्स में क्या एंट्री करता है, बिल्स रिसीवेबल टू बी। अब इफ इन केस मान लो ड्यू डेट पे या मैच्योरिटी डेट पे ये पेमेंट नहीं कर पाता है, तो उस केस में हम लोग क्या कहते हैं कि इस बिल का डिसऑनर हो गया और जो एक्सेप्टर था उसने अपने बिल को ऑनर नहीं किया, दैट इज पेमेंट नहीं पे की। तो उस केस में ना डिसऑनर के टाइम ए को नोटरी पब्लिक को एक पेमेंट करना होता है जिसका नाम होता है नोटिंग चार्जेस। और ये नोटिंग चार्जेस कौन पे करता है, ड्रॉवर पे करता है हर केस में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, सी, द ड्रॉवर। क्लियर? अच्छा, डिसऑनर की एंट्री भी देख लो, ए अपनी बुक में एंट्री डिसऑनर की क्या करता है, बी को डेबिट करेगा To bill receivable to cash. ये जो कैश है ये क्या है, ये ए जो पेमेंट कर रहा है किसके अगेंस्ट, इम्पोर्टिंग चार्जेस के अगेंस्ट, वो वो किससे रिकवर करता है, बी से रिकवर भी कर लेता है, क्योंकि वो ड्यूटी किसकी थी पे करने की, बी की ड्यूटी थी, ना कि ए की। Clear. Next, income and expenditure account records. अब देखो अगर हम लोग बात करें बेटा इनकम एक्सपेंडिचर की तो हम, तो हम किस ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। इसमें हमने पहले भी बताया, क्योंकि इस पे हमने पूरा डिस्कशन क्लास अपलोड किया हुआ है कि इसमें तीन चीज़ें बनती हैं, receipt payment account, income expenditure account and balance sheet. यहाँ पे तो हम capital as well as revenue item both record करते हैं, बट इनकम एक्सपेंडिचर जो कि इक्विवेलेंट होता है पीएल अकाउंट, इसमें सिर्फ वो आइटम रिकॉर्ड करते हैं जो कि रेवेन्यू नेचर का होता है, दैट इज रेकरिंग नेचर का। तो इसका करेक्ट आंसर होगा B, revenue item. Next, Y draws a trade bill of rupees 12,000 for 6 months on X after holding the bill for 2.5 months. Y discount the bill with bank at the rate 10% per annum. The amount of discount on bill is, अब देखो Y ने बिल अगर ड्रॉ किया है तो फिर Y कौन है, सेलर है। क्लियर। तो Y ने अगर बिल डिस्काउंट कराया तो उस केस में करना क्या होगा कि ये जो 12,000 का बिल है इस पे कितना परसेंट डिस्काउंट है बेटा, 10%। बट अब देखो 6 महीने का बिल था और बिल कितने महीने बाद डिस्काउंट हो गया, 2.5 महीने बाद। तो ये जो बैंक है ये वाई को कितने महीने पहले पैसा दे रही है, 3.5 मंथ्स पहले। तो इसका मतलब डिस्काउंट भी कितने महीने का चार्ज करेगी, 3.5 का। क्लियर। तो इसको कैलकुलेट करने पे जो आंसर आएगा वो आएगा 350, that is D. Next, accounting conventions are established by law, rules, common accounting practices, both A and B. अब देखो जितने भी अकाउंटिंग कन्वेंशंस हैं वो बेसिकली किसकी वजह से बने हैं, रेगुलर प्रैक्टिस की वजह से। तो इसका करेक्ट आंसर होगा C. Next, import duty of raw material purchased. अब देखो यहाँ पे किसकी बात किया है, रॉ मटेरियल की, और हम सबको पता है कि हम लोग करते क्या है कि रॉ मटेरियल परचेज करके उसको फिनिश गुड्स बना करके मार्केट में सेल करते हैं। तो बेसिकली हमारे लिए क्या है, स्टॉक है। इस रॉ मटेरियल से बेसिकली हम क्या करते हैं, फिनिश गुड्स को बना करके बेचते हैं, दैट इज गुड्स में कन्वर्ट करके सेल करते हैं। तो अगर कोई भी खर्चा गुड्स से रिलेटेड है तो वो कैसे नेचर का होगा, बट ऑब्वियस रेवेन्यू नेचर का होगा, ना कि कैपिटल नेचर का, क्योंकि आपको हर साल बहुत बार रॉ मटेरियल परचेज करना होगा सो that आप अपना फिनिश गुड्स बना करके बेच सको। तो इसके लिए अगर इंपोर्ट ड्यूटी लगी है तो ये किस तरह का खर्चा होगा, revenue expenditure. But let's say अगर इंपोर्ट ड्यूटी लगी होती मशीन के परचेज पे, तो उस केस में ये खर्चा कैसा हो जाता है बेटा? कैपिटल एक्सपेंडिचर। और उसका रीज़न यही है कि अगर मशीन को परचेज करना इस कैपिटल एक्सपेंडिचर, तो उसके ऊपर अगर हम इंपोर्ट ड्यूटी पे कर रहे हैं तो वो भी क्या होगा? Capital expenditure. क्लियर? बट इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? C. Next, overcasting of purchases journal would affect. देखो परचेज अकाउंट क्या है? ओवरकास्ट। बहुत बार आप लोग नहीं समझते what is overcast and undercast. Overcast मतलब कोई भी चीज़ बढ़ करके दिखती है और अंडरकास्ट मतलब कोई भी चीज़ घट करके दिखती है। तो सिंपली हम क्या कह रहे हैं कि परचेजेज, लेट से इसका एग्जांपल दे रहे हैं कि लेट से परचेज हज़ार किया बट ये दिख कितना रहा है? दो हज़ार दिख रहा है। क्लियर? तो इससे क्या अफेक्ट होगा? Sales account, purchase account, suppliers account and purchase account, none of these. हम परचेज किससे करते हैं? बट ऑब्वियस सप्लायर से करते हैं। और यहाँ पे सिर्फ परचेज जर्नल की बात करा है कि जो परचेज जर्नल है वो बढ़ करके दिख रहा है। तो अगर परचेज जर्नल बढ़ करके दिख रहा होगा तो नो डाउट सिर्फ क्या बढ़ के दिखेगा? परचेज अकाउंट, क्योंकि बाकी तो कुछ बताया नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? B. Next, trial balance is equal from both sides but still there is some error. It indicates that there may be two sided and one sided error in the book, there may be two sided error in the book, there is no error in the book और there may be one sided error in the book. अब देखो हमने पहले भी ये चीज़ बताई है कि अगर हम ट्रायल बैलेंस की बात करें तो ट्रायल बैलेंस नो डाउट हो सकता है कि वो बोथ साइड मैच कर जाए, बट क्या इसके मैच करने से कहीं पे भी ये पता चलता है कि बुक्स में एरर नहीं है? नहीं, ये कभी भी पता नहीं चलेगा। अब देखो अगर मान लो ये मैच तो कर गया है बट कह रहा है कि फिर भी कुछ एरर है, तो नो डाउट वो एरर कैसा होगा? अगर मान लो वन साइडेड एरर होता बेटा, तो वन साइडेड एरर तो ट्रायल बैलेंस से पकड़ा जाता, क्योंकि वन साइडेड एरर मतलब कि सिर्फ गलती डेबिट में या क्रेडिट में हुई है। तो अगर वन साइडेड एरर होता तो ये कभी भी मैच नहीं करता। इसका मतलब ये किस एरर की बात कर रहा है? एक ऐसे एरर की जो दोनों ही साइड है बट दिख नहीं रहा है। जैसे एग्जाम्पल ले लो कि आपने कैश सेल किया है दस हज़ार का, तो एंट्री क्या होनी चाहिए थी? कैश टू सेल दस हज़ार, पर गलती से आपने इस दस हज़ार को चालीस हज़ार दिखा दिया, मतलब डेबिट भी चालीस हज़ार क्रेडिट भी चालीस हज़ार, तो आपका ट्रायल बैलेंस तो मैच कर जाएगा, बट ये गलती है ना, ये एरर है, तो ये किस तरह का एरर हुआ? टू साइडेड। तो उसका करेक्ट आंसर क्या होगा? B, there may be two sided error in the book. Clear? Next, which of these is not a feature of joint venture. अब देखो जॉइंट वेंचर की अगर बात करें तो it is a form of organisation जो कि टेम्प्ररी नेचर का होता है। दैट is किसी एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए इसको बनाया जाता है और जैसे ही वो पर्पस हम सर्व कर देते हैं हमारा जॉइंट वेंचर डिसकंटिन्यू हो जाता है। तो इसमें बोला है कंटिन्यूइंग बिजनेस, कभी भी नहीं, बिजनेस कंटिन्यू करने के पर्पस से तुम जॉइंट वेंचर बनाते ही नहीं है। पार्टनर्स कॉल्ड को वेंचरर, ये तो करेक्ट है।
और यहाँ पे बोला है कि it is not a feature of partnership for limited purpose, ये भी करेक्ट है क्योंकि हमने पहले ही बताया कि यहाँ पे क्या है, एक लिमिटेड पर्पस के लिए बनता है, किसी एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए बनाया जाता है और उस पर्पस के खत्म होते ही हमारा जॉइंट वेंचर खत्म हो जाता है। एंड नो फर्म नेम, ये भी करेक्ट कि आपको फर्म का नाम रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ए, क्योंकि ए में बोला कि हम अपना बिजनेस कंटिन्यू करने के लिए जॉइंट वेंचर बनाते हैं, तो कभी भी नहीं, जॉइंट वेंचर कभी भी बिजनेस को कंटिन्यू करने के लिए नहीं बनाया जाता है। क्लियर? तो इसका करेक्ट आंसर होगा A. Next, which one of the following equation is correct. हम लोगों को पता है कि करेक्ट इक्वेशन क्या होगा, capital plus liability is equal to asset और owners equity plus liability is equal to asset. तो देखो फर्स्ट तो नहीं होगा क्योंकि फर्स्ट में लाइबिलिटी साइड आएगी तो माइनस हो जाएगा, सेकंड देखो इस साइड लाइबिलिटी आएगी तो प्लस हो जाएगा, थर्ड देखो इस साइड ओनर्स इक्विटी आएगी तो माइनस होगा, and last one asset is equal to owners equity plus liability. अब देखो इसमें आंसर बी भी सही है और डी भी सही है, बट जनरली हम लोग क्या बोलते हैं कि पहले हमारा कैपिटल प्लस लाइबिलिटी होता है और फिर असेट होता है, तो ज़्यादा स्पेसिफिक आंसर होगा बी, बट अगर तुम लोग डी भी लगाओगे तो मार्क्स तुम लोग का डिडक्ट नहीं होने वाला है। Clear? Next, current liability includes, what is current liability? Current liability वो लाइबिलिटी होती है जो कि within twelve months, that is within one year आपको पे बैक करनी होती है। तो बिल्स पेबल, हम सबको पता है कि what is bills payable. जब हम किसी से क्रेडिट पे गुड्स खरीदते हैं तो हम उसको बिल देते हैं और वो बिल बेसिकली क्या होता है जो ट्वेल्व मंथ्स में आपको सर्व करना होता है। क्रेडिटर्स ये भी विद इन ट्वेल्व मंथ्स वाले होते हैं और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस ये भी ट्वेल्व मंथ्स के विद इन पे करना होता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा D, all of these. Let's say हमारे फर्म में हमने किसी को सैलरी पे करनी है पचास हज़ार की, जिसमें से हमने चालीस हज़ार तो करंट ईयर में पे की। अब दस हज़ार अगर हम उसको कह रहे हैं कि हम नेक्स्ट ईयर में पे करेंगे तो खुद सोचो ना, यही होता है ना कि मार्च की सैलरी आपको अप्रैल में मिलती है, तो ये बेसिकली क्या है, मार्च की सैलरी है और हम सबको पता है कि ये पैसा कहाँ पे कर देगा फर्म, अप्रैल में पे कर देगा, that is within a year, तो इसका पेमेंट हो जाएगा ना बेटा। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, डी, ऑल ऑफ दीज। ये बेसिकली किसका एग्जाम्पल था, आउटस्टैंडिंग सैलरीज का। Next, A purchase goods costing two lakh, B sold three fifth of the goods for rupees one lakh eighty seven thousand five hundred. Balance goods were taken over by B at cost less 20%. If a same set of books is maintained, find out profit on venture. Same set बन रहा है तो देखो अगर हमारे पास गुड्स कितना है, टू लाख का है, ए ने खरीदा बी ने बेचा, क्या उससे कोई फर्क पड़ेगा? नहीं। इस वेंचर के लिए जो प्रॉफिट है वो ओवरऑल निकलेगा। तो इसका थ्री फिफ्थ, इसका थ्री फिफ्थ कितना हो गया, इसका थ्री फिफ्थ हो जाएगा वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। क्लियर? और बैलेंस कितना हो गया बेटा, एटी थाउजेंड। तो कह रहा है कि इस वन थ्री फिफ्थ को हम कितने पे बेच रहे हैं मार्केट में, इसको हम सेल करें, जैसे ये कॉस्ट प्राइस है तो इसकी सेल प्राइस है one eighty seven five hundred, और बाकी जो बैलेंस गुड्स है वो कौन टेक ओवर कर रहा है, बी, दैट इज वेंचर का ही एक को वेंचरर टेक ओवर कर ले रहा है, बट किस पे कर रहा है बेटा, कॉस्ट लेस ट्वेंटी परसेंट। तो इसका मतलब एटी थाउजेंड इंटू एट्टी परसेंट पे वो टेक ओवर कर रहा है, दैट इज 64,000 पे। क्लियर है? तो यहाँ देखो जो प्रॉफिट है वो है 67,500 का, और यहाँ देखो लॉस कितने का है, 16,000 का लॉस है। इसका मतलब ये प्रॉफिट है और ये लॉस है, तो इस प्रॉफिट में से इस लॉस को माइनस कर देंगे तो ओवरऑल प्रॉफिट आ जाएगा वेंचर का। इसको कैलकुलेट करने पे आंसर आएगा ए 51,500। Clear? Next, goods of the invoice value of rupees two lakh forty thousand sent out to consignee at 20% profit on cost, the loading amount will be. अब देखो दो चीज़ होती है बेटा, एक होती है कॉस्ट प्राइस, एक होती है इनवॉइस प्राइस और इनफैक्ट एक होती है सेल्स प्राइस। ये हम लोग किस क्वेश्चन की बात, किस चैप्टर की बात करें, कंसाइनमेंट की। तो कंसाइनमेंट में हम सबको पता है कि दो पार्टी होती है, ए और बी। ये कंसाइनर है, ये कंसाइनी है। ये अपना गुड्स भेजता है बी को, बेचता नहीं है, भेजता है, सेंड करता है, और ये उसके बिहाफ में मार्केट में सेल करता है। तो ए ने जब गुड्स खरीदा या बनाया तो उसकी ओरिजिनल वैल्यू को हम क्या बोलेंगे, कॉस्ट प्राइस। ए अपने गुड्स को बी को सेंड करता है इनवॉइस प्राइस पे, लेट्स से 100 उसकी कॉस्ट प्राइस है, वो कहता है कि हम 120 दिखाएंगे। ऐसा दिखाना क्यों है, सो that customer को भी लगेगा कि हाँ उस गुड्स की प्राइस कितनी है, 120, और बी उसको मार्केट में सेल करता है 140 पे। तो देखो ये तीन प्राइस है, कॉस्ट प्राइस है, इनवॉइस प्राइस है और ये सेलिंग प्राइस है। तो क्वेश्चन में कह रहा है कि इनवॉइस प्राइस कितनी है, 2,40,000, और यहाँ पे लिखा है कि सेंड आउट टू कंसाइनी, मतलब कंसाइनर ने, कंसाइनर कौन था, ए, कंसाइनी कौन था, बी, इसने अपना गुड्स कितने पे भेजा है, 20% प्रॉफिट ऑन कॉस्ट, मतलब कॉस्ट प्लस 20% पे गुड्स गया किसके पास, बी के पास। इसका मतलब अगर हम कॉस्ट को 100 ले ले बेटा तो इनवॉइस प्राइस कितनी है, कॉस्ट प्राइस तो 100 है, इनवॉइस प्राइस कितनी है 120 इसके हिसाब से, और 120 किसको रिप्रेजेंट करिए, 2,40,000 को। तो 2,40,000 अगर 120 के इक्विवेलेंट है और हमसे क्या पूछा है, लोडिंग पूछा है, दैट इज लोडिंग कितना है 20%, दैट इज 20, तो उसका कैलकुलेशन हम कर सकते हैं 640। इसका मतलब देखो इसमें से कॉस्ट प्राइस कितनी रही होगी 2 लाख, और कंसाइनर उसको बढ़ा के कितने पे दे रहा है 40,000 पे। क्लियर है? क्योंकि कंसाइनर की यहाँ पे उम्मीद है कि वो कम से कम 40,000 के प्रॉफिट पे मार्केट में बिकेगा। Next, credit balance in which of these account indicate error in the account. अब देखो एरर पूछ रहा है मतलब गलती, तो कैपिटल अकाउंट और सेल्स अकाउंट की बात करें तो इनका तो वैसे भी क्रेडिट बैलेंस ही होता है, ये हम सबको पता है कि कैपिटल की अगर बात करें तो ये क्रेडिट बैलेंस ही शो करता है और सेल्स भी हमेशा क्रेडिट होता है। तो इसका मतलब अगर कैपिटल अकाउंट और सेल्स अकाउंट में क्रेडिट दिख रहा है, क्रेडिट बैलेंस दिख रहा है, तो इन दोनों अकाउंट में तो कोई एरर नहीं है। अब बात करते हैं बैंक अकाउंट की और कैश इन हैंड अकाउंट की, तो दोनों ही क्या है बेटा, असेट है, और असेट का हमेशा डेबिट बैलेंस होता है। बट अगर बैंक की बात करें तो बैंक में दो चीज़ होती है, एक तो होता है बैंक बैलेंस और एक होता है बैंक ओवरड्राफ्ट। अगर हम लोग बैंक ओवरड्राफ्ट की बात करें तो ये हमारी लायबिलिटी है और बैंक बैलेंस हमारे लिए क्या है, असेट है। क्लियर? तो अगर ये लायबिलिटी है तो लायबिलिटी का बैलेंस क्या होगा, क्रेडिट, और अगर ये असेट है बैंक बैलेंस अकाउंट तो ये इसका बैलेंस होगा डेबिट बैलेंस। तो बैंक बैलेंस अगर है, डेबिट बैलेंस है तो करेक्ट है, बट क्वेश्चन में ये पूछा था कि क्रेडिट बैलेंस, अगर बैंक अकाउंट में क्रेडिट बैलेंस दिख रहा है तो वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, बैंक ओवरड्राफ्ट को, जो कि पॉसिबल है। अगर बैंक में डेबिट बैलेंस हुआ तो हम मानेंगे कि हमारे अकाउंट में पैसा है तो वो असेट हो जाएगा, और अगर बैंक अकाउंट में क्रेडिट बैलेंस है इसका मतलब हमारे ओवरड्राफ्ट बैलेंस है तो वो लायबिलिटी हो जाएगी। तो इसका मतलब अगर बैंक अकाउंट में क्रेडिट बैलेंस दिखेगा तो उसको हम एरर गलती नहीं मान सकते। तब हमारे पास ऑप्शन क्या बचा, कैश इन हैंड। अब खुद सोचो, अगर हम लोग बात कर रहे हैं कैश अकाउंट की, कैश इन हैंड की, तो इसमें तो हमारे पास जितना पैसा होगा, वैसे तो इसका डेबिट बैलेंस ही होता है, एक्चुअल में भी जितना पैसा हमारे पास होगा इन हैंड हम तो सिर्फ उतना ही खर्चा कर सकते हैं ना। अगर हमारे पास टेन थाउजेंड है तो हम मैक्सिमम कितना खर्चा कर सकते हैं, ten thousand. If in case ये साइड हमारा डेबिट साइड टेन थाउजेंड दिख रहा है और क्रेडिट साइड ट्वेल्व थाउजेंड दिख रहा है तो ये वैसे भी पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब क्या है कि ये दो हज़ार आपने किसी से एक्स्ट्रा लेके खर्च किया होगा जो कि पॉसिबल नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, D, cash in hand account. कि अगर कैश अकाउंट में क्रेडिट बैलेंस दिख रहा है इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ एरर होगा, गलती होगी। Next, subscription received in cash during the year is five thousand, amount received in advance for the next year is three hundred, amount outstanding for the current year was four hundred. The amount to be credited to income and expenditure account. अब देखो, हमने ऑलरेडी एनपीओ पे क्लास डाली हुई है जहाँ पे हमने उसके सारे कॉन्सेप्ट का discussion किया है, इसलिए हम यहाँ पे कॉन्सेप्ट का discussion तो नहीं कर रहे हैं, बल्कि उस क्लास के लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देंगे। वहाँ हमने ये बताया था कि अगर आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है ओपनिंग का तो उसको लेस करते हैं, क्लोजिंग का तो ऐड करते हैं, और अगर एडवांस सब्सक्रिप्शन है तो उसका ओपनिंग ऐड करते हैं और क्लोजिंग क्या करते हैं बेटा, लेस करते हैं। तो ड्यूरिंग द ईयर हमें कैश कितना मिला, फाइव हंड्रेड। ड्यूरिंग द ईयर हमने एडवांस में कितना रिसीव किया नेक्स्ट ईयर के लिए, थ्री हंड्रेड, तो उसको हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। और during the year current year का आउटस्टैंडिंग कितना है, फोर हंड्रेड, मतलब ये क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग है, तो इस फोर हंड्रेड को क्या करेंगे, ऐड। तो five thousand minus three hundred plus four hundred, इसका कैलकुलेशन करने पे करेक्ट आंसर आएगा B, fifty one hundred. Clear? Next, decrease in the amount of creditors result in, अगर क्रेडिटर्स की अमाउंट डिक्रीज हुई है इसका मतलब हमने इनको पेमेंट किया होगा, और जब आप पेमेंट करोगे तो एंट्री क्या होगी, क्रेडिटर टू कैश और क्रेडिटर टू बैंक, यही होगा। इसका मतलब अगर एक liability that is creditor decrease होगी तो कैश बैंक भी डिक्रीज होगा और असेट डिक्रीज होगा। तो ऑप्शन में दिया increase in asset, increase in cash, decrease in cash, no change in asset. तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, C, decrease in cash.
Next, which of these is not a part of double entry system. अब देखो, अगर हम लोग डबल एंट्री सिस्टम की बात करें तो जॉइंट वेंचर में हमने ये पढ़ा था कि जो हम मेमोरेंडम जॉइंट वेंचर अकाउंट बनाते हैं, मेमोरेंडम जॉइंट वेंचर अकाउंट कभी भी डबल एंट्री सिस्टम को फॉलो नहीं करता। तो इसका करेक्ट आंसर होगा C. Next, in case of depreciable assets are revalued, the provision for depreciation is based on. Question में कह रहा है कि अगर डेप्रिशिएबल असेट्स को हम रीवैल्यू करें, दैट इज इंक्रीज और डिक्रीज करें, तो जो प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन है वो किस पे बेस्ड होगा? The revalued amount over the estimate of the remaining useful life of the asset, W D V of the asset, market value of the asset और historical cost of the asset. तो इसका करेक्ट आंसर होगा the revalued amount over the estimate of the remaining useful life of such asset. क्योंकि देखो क्वेश्चन में क्या बोला था कि अगर कोई डेप्रिशिएबल असेट्स है आपने उसका रीवैल्यूएशन किया तो जो प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन है, मतलब अब हम जो प्रोविजन बनाएंगे वो किस पे बेस्ड बनाएंगे, बट ऑब्वियस रीवैल्यूड अमाउंट पे। इफ इन केस मान लो हमारे पास एक असेट है जिसकी डेप्रिशिएटेड वैल्यू है टेन थाउजेंड, अब इस वैल्यू, इस असेट में रीवैल्यूएशन हुआ और इस असेट की वैल्यू एक हज़ार से बढ़ गई, तो, तो इसकी टोटल वैल्यू कितनी हो गई, इलेवन थाउजेंड। और लेट्स से जब हमने इसको परचेज किया था तब उसकी यूजफुल लाइफ फाइव थी, बट आज की डेट में यूजफुल लाइफ कितनी है, फोर, तो हम इसको किससे डिवाइड करेंगे, फोर से। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, the revalued amount that is eleven thousand को हम अब डेप्रिशिएट करेंगे किसमें, रिमेनिंग यूजफुल लाइफ में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा A. Next, if the rate of GP on sale is twenty percent and COGS is two lakh, then the amount of GP will be equal to. Simply देखो क्वेश्चन में क्या पूछा है कि अगर सेल पे जीपी ट्वेंटी परसेंट है तो सीओजीएस हमारे पास दिया है और हमें जीपी की अमाउंट बतानी है। तो सेल्स पे अगर ट्वेंटी परसेंट दिया है ना बेटा, तो पहले हम इसको कन्वर्ट करेंगे कॉस्ट पे। और इस कॉन्सेप्ट पे हमने ऑलरेडी क्लास डाली जहाँ पे हमने ये बताया कि basic concept related to profit on cost and profit on sale. Generally तुम लोग को बहुत दिक्कत होती है ये कैलकुलेट करने में कि अगर सेल्स पे इतना परसेंट प्रॉफिट है तो कॉस्ट पे कितना होगा। तो वो क्लास की लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वो क्लास आप ज़रूर से कर लेना, तो आपका वो पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। क्लियर? देखो इक्वेशन क्या होता है, cost price plus profit is equal to sales price, यही होता है। कह रहा है प्रॉफिट कितना है, ट्वेंटी परसेंट कॉस्ट पे, तो ट्वेंटी परसेंट सेल्स पे, तो सेल्स कितना होगा हंड्रेड, इस पे ट्वेंटी परसेंट कितना हो गया ट्वेंटी, और फिर बैलेंसिंग फिगर कितना हो गया कॉस्ट प्राइस एट्टी। कह रहा है सी ओ जी एस कितना है, टू लाख है। अच्छा, then the amount of G P will be equal to, अब अगर C O G S two lakh है बेटा तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, इस एटी परसेंट को, और हमसे क्वेश्चन में प्रॉफिट पूछा है तो इंटू ट्वेंटी कर दो, तुम्हारे पास सीधे सीधे प्रॉफिट आ जाएगा। क्लियर? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए फिफ्टी थाउजेंड।
Next, under estimation of useful life of a depreciable asset will lead to. अब देखो अगर अंडर एस्टिमेट करोगे, दैट इज जो यूजफुल लाइफ है वो होनी चाहिए थी 5 साल और आपने कितनी दिखाई है, सिर्फ 2 साल, तो नो डाउट उससे होगा क्या, समझ लो यहाँ पे, जैसे मान लो असेट की वैल्यू है बेटा 1 लाख, अगर 5 ईयर के बेसिस पे हम उसको डेप्रिशिएट करते तो कितना डेप्रिशिएट होता, हर साल 20,000 डेप्रिशिएट होता, पर अगर 2 साल हमने यूजफुल लाइफ ली है तो कितना डेप्रिशिएट करना पड़ेगा, 50,000। यहाँ तक क्लियर है? तो क्वेश्चन में कह रहा है short charging of depreciation every year, over valuation of asset in balance sheet, excess charging of depreciation every year और ओवर स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट। जो खर्चा हमारा 20,000 दिखना चाहिए था, हमने उस खर्चे को कितना दिखाया, 50,000 दिखाया। तो 50,000 दिखाते ही हमारा प्रॉफिट क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा। इसका मतलब ओवर स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट तो नहीं होगा। क्लियर? दूसरा, अगर हम लोग बैलेंस शीट की में एसेट की बात करें बेटा, तो जो एसेट की वैल्यू 20,000 से घटनी चाहिए, अगर हम उसको 50,000 से घटा देंगे तो एसेट की वैल्यू बढ़ करके नहीं दिखेगी बल्कि घट के दिखेगी। तो इसका मतलब over valuation of asset in balance sheet भी नहीं होगा। तो होगा क्या कि हम 30,000 से ज़्यादा चार्ज कर लेंगे, that is excess charging of depreciation every year. Clear? इस तरह के क्वेश्चन में आप एग्जाम में भी एग्जाम्पल ले लेना, सो that आपको कुछ भी अगर ना भी समझ में आए तो with the help of example concept बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। Next, Messrs A B Enterprises has bank balance of 8800 as per cash book and the following were found. 3 cheques deposited in bank for rupees 5800 but only one cheque for rupees 2000 was cleared. Dividend collected by bank was 1250 was wrongly entered in cash book as 1520. What is balance as per passbook? अब देखो हमने स्टार्ट कहाँ से किया है बेटा, कैश बुक से स्टार्ट किया है और हमसे पासबुक पूछ रहा है। तो कैश बुक से स्टार्ट किया 8800, ये तो क्लियर है। कह रहे हैं हमने तीन चेक, तीन चेक्स बैंक में डिपॉजिट किया 5800 का, पर क्लियर कितना हुआ 2000। मतलब हमने यहाँ पे तो 5800 दिखाया पर यहाँ कितना दिख रहा है 2000। इसका मतलब 3800 हमें क्या करना होगा, ये प्लस है ये माइनस है तो माइनस करेंगे, ठीक। तो इसका मतलब 8800 में से हम 3800 माइनस कर दें। नेक्स्ट, डिविडेंड बैंक ने कलेक्ट किया कितना 1250, तो यहाँ कितना दिख रहा है 1250, बट वो हम कैश बुक में कितने पे लेके आए बेटा 520 पे। इसका मतलब इसके बीच का जो बैलेंस है 270 का, उसको नलीफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो माइनस कर दो 270, आंसर आ जाएगा। देखो कितना आंसर आ रहा है, इसको कैलकुलेट करने पे जो आंसर आ रहा है वो है बी 4730। इसका मतलब जो हमारा एज पर पासबुक बैलेंस आना चाहिए वो कितना आना चाहिए 4730। क्लियर।
Next, the abnormal loss of rupees 80,000 occurred in consignment business. The insurance company accepted 60% claim. The abnormal loss is, अगर 80,000 का abnormal loss था आपको और इंश्योरेंस कंपनी उसमें से आपको कितना पैसा दे रही है, 60%, तो इसका मतलब अब आपका जो बैलेंस बचा वो आपका लॉस है कितने का, 32,000 का। क्लियर? भले इंश्योरेंस कंपनी एक्सेप्ट करी 60% क्लेम, बट अबनॉर्मल लॉस की अगर हम बात करें तो अबनॉर्मल लॉस टोटल कितना है, 80,000। बस इतना याद रखना कि उसमें से हमारा एक्चुअल लॉस कितना बचेगा, 32,000 का, और बाकी जो बैलेंस अमाउंट है वो इंश्योरेंस क्लेम इंश्योरेंस कंपनी हमें पे कर देगी। Clear? Next, expenses account will always have, expense की अगर बात करोगे ना तो इसका हमेशा क्या होता है, डेबिट बैलेंस होता है, दैट इज सी। इसके साथ ही साथ देख लो, असेट की अगर बात करता तो डेबिट बैलेंस होता, कैपिटल एंड लाइबिलिटी की बात करता तो क्रेडिट बैलेंस होता, और इनकम की बात करता तो क्रेडिट बैलेंस होता। Next, when the volume of output is increased then the per unit fix cost will be, अब देखो अगर वॉल्यूम ऑफ आउटपुट बढ़ेगा तो per unit of fix cost क्या होता है, डिक्रीज होता है, क्योंकि फिक्स कॉस्ट जैसे इफ इन केस मान लो मेरी अपनी कोचिंग सेंटर है और हमें उसका पूरे साल का जो रेंट है वो फिक्स कितना पे करना है, 1,20,000। क्लियर? इफ इन केस मानो मेरे पास जो आउटपुट है वो कितना है, 10,000, तो अभी मेरा रेंट कितना रहेगा, 1,20,000। क्या ये रेंट आउटपुट के बढ़ने या घटने से बढ़ेगा या घटेगा? नहीं, रेंट तो फिक्स है ना, उसको क्या मतलब कि आप एक बच्चे को पढ़ा रहे हैं कि 100 बच्चे को पढ़ा रहे हैं। तो पर यूनिट जो मेरा फिक्स कॉस्ट आएगा वो कितना आएगा, 12 रुपये, this divided by this. But if in case मान लो हमने आउटपुट बढ़ा दिया और वो 20,000 कर दिया, तो 20,000 करते ही हमारा पर यूनिट जो कॉस्ट है फिक्स कॉस्ट का वो क्या होगा बेटा, डिक्रीज होके 6 हो जाएगा। क्लियर? तो देखो हमारे पास ऑप्शन है unchanged, changed but not in proportion of output, decrease in the reverse proportion of output और increase in the proportion of output. तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, C. Next, which of the following is not a non for profit organisation but obvious partnership firm? क्योंकि पार्टनरशिप फर्म कभी भी नॉन प्रॉफिट मोटिव से नहीं बनती, बल्कि प्रॉफिट मोटिव होना ज़रूरी है। किसके लिए? अगर आप पार्टनरशिप फर्म बना रहे हो उसके लिए। Clear? Next, received interest on investment. अगर हम इंटरेस्ट रिसीव करें तो ये मेरे लिए क्या है, इनकम है, और अगर इनकम है तो कहाँ जाएगी, क्रेडिट में, तो एंट्री क्या हो जाएगी, cash account debit to income received. तो आगे पूछा in the journal entry dash account would be credited but obvious interest income या इंटरेस्ट रिसीव्ड क्रेडिट होगा, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा B, interest received account. Clear?
Next, expenses of the following nature are treated as revenue expenses except. Revenue expenses वो एक्सपेंसेस होते हैं जो हम ट्रेडिंग पीएल में दिखाते हैं, पहला। दूसरा जो रेकरिंग नेचर के होते हैं, that is हर साल अकर करते हैं और बहुत बार अकर करते हैं। लेट्स से सैलरी, अगर आप किसी पर्सन को सैलरी पे करो, अपने किसी एम्प्लॉय को सैलरी पे कर रहे हो, तो क्या एक बार पे कर देने से वो पूरी ज़िंदगी आपके लिए काम करेगा? नहीं, आपको हर महीने उसको सैलरी पे करना होता है। तो कह रहा है except expenses for day to day running business, running of the business, putting the new asset in working condition, depreciation और परचेज ऑफ रॉ मटेरियल। तो इसका करेक्ट आंसर होगा B, putting the new asset in working condition. क्योंकि अगर आप किसी भी नए असेट को या किसी भी पुराने असेट को भी वर्किंग कंडीशन में कन्वर्ट करो, इसका मतलब आप उसकी यूजफुल लाइफ को बढ़ा रहे हो, और यूजफुल लाइफ बढ़ाना मतलब कि उसका बेनिफिट आपको कई सालों तक मिलेगा, तो वो आपके लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा, ना कि revenue expenditure. Clear? Next, which financial statement represents accounting equation as asset is equal to liability plus owner's equity, but of its balance sheet, that is B. Next, which option gives a review report on the firm's financial status at a specified date? Review report किसकी? Financial status की। तो फाइनेंशियल पोजीशन हमें कौन बताता है? Balance sheet, that is B, और वो भी एक पर्टिकुलर डेट पे। Next, carriage outward is a part of, हमेशा याद रखना कि अगर कैरेज इनवर्ड है मतलब आने का खर्चा, तो वो परचेज से रिलेटेड होता है, और कैरेज आउटवर्ड मतलब जाने का खर्चा, तो वो सेलिंग से रिलेटेड होता है, दैट इज सी। और ये किसका पार्ट बनता है? पीएल का पार्ट बनता है। बट अगर इसकी जगह कैरेज इनवर्ड होता तो वो ट्रेडिंग का पार्ट बनता। Clear? Next, do not anticipate any profit but provide for all possible losses due to the prudence concept. इस पे अभी हमने ऊपर डिस्कस किया था, बट क्या हमने प्रूडेंस बताया था? नहीं, हमने बताया था कंजर्वेटिज्म। क्लियर? तो कंजर्वेटिज्म और प्रूडेंस कॉन्सेप्ट सेम होता है और दोनों का ही मतलब यही होता है कि एक ऐसा कॉन्सेप्ट जो बोलता है कि प्रॉफिट को इग्नोर करो और लॉस को बुक्स में रिकॉर्ड करो। Next, trial balance is equal from both side but still there is some error. It indicates that there may be two sided error in the book. Same question हमने अभी ऊपर डिस्कस किया था। Next, an investment in one asset account may lead to, अगर आप एक असेट में इन्वेस्ट कर रहे हो तो ये क्वेश्चन होता है ना बेटा, तो अगर ये साइड बढ़ा इसका मतलब ये साइड भी बढ़ेगा, या ये साइड बढ़ा तो यही साइड घटेगा भी, ताकि ये बोथ साइड इक्वल हो सके। तो increase in liability, decrease in asset, either A और B, both A and B, but obvious either A और बी, चाहे तो ये होगा चाहे तो ये होगा, दोनों साथ में नहीं हो सकता। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? C. Next, endowment fund receive by a club is. अब देखो एंडाउनमेंट फंड मतलब बेसिकली क्या होता है ना, ये भी बिल्कुल स्पेसिफिक डोनेशन जैसा होता है, जहाँ पे डोनर आपको ये बोलता है कि आप मेरी स्पेसिफिकेशन के हिसाब से, मेरी इंस्ट्रक्शन के हिसाब से इस पैसे को खर्च करिएगा। तो बट ऑब्वियस इस तरह का पैसा आपको साल में एक ही बार मिलता है, तो ये हमारे लिए क्या होगा? कैपिटल रिसीट, क्योंकि ये बैलेंस शीट आइटम है और कहाँ जाता है? लाइबिलिटीज में। Clear?
Next, income and expenditure account is a, अब देखो अगेन इनकम एक्सपेंडिचर पूछा है तो हम सबको पता है कि इनकम एक्सपेंडिचर में बेसिकली हम लोग क्या दिखाते हैं, सारी इनकम और सारे एक्सपेंडिचर। एंड नॉमिनल अकाउंट का रूल क्या है बेटा, नॉमिनल अकाउंट का रूल ही यही है, debit all expenses and losses, credit all incomes and gains. तो अगर सारी एक्सपेंसेस और लॉसेस इनकम एंड गेन किससे रिलेटेड है, नॉमिनल अकाउंट से, तो but obvious income expenditure account पे क्या होगा, सी नॉमिनल अकाउंट। और इसके अलावा हमने एक और तरीका बताया कि जैसे इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट का जो बैलेंस है वो क्या निकलेगा, आइदर सरप्लस और डेफिसिट। तो जिसका भी बैलेंस सरप्लस और डेफिसिट, प्रॉफिट या लॉस निकलता है वो हमेशा क्या होता है, nominal account. Clear. Next, while calculating the finished goods ending inventory, what would be the formula to calculate per unit cost. अब देखो क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि अगर हमें क्लोजिंग स्टॉक निकालना है किसका, गुड्स का, तो उस केस में कई बार क्या होता है कि इसकी यूनिट्स तो दी रहती है, लेट से टेन थाउजेंड यूनिट्स दी हैं, बट ये नहीं दिया है कि किस रेट से इसको मल्टीप्लाई करना है, that is rate per unit हमारे पास गिवन नहीं है। तो उस केस में हम क्या करते हैं ना बेटा कि जितना हमने प्रोडक्शन किया है या जितना हमने मैन्युफैक्चर किया है, हम उसके बेसिस पे पहले रेट पर यूनिट कैलकुलेट करते हैं और उसी रेट पर यूनिट को यहाँ यूज़ करते हैं। क्लियर? क्योंकि सिंपली अगर हम लोग देखें तो ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक अगर ये हमारा फिनिश गुड्स से रिलेटेड है तो हम लोग कॉस्ट शीट में इसका एडजस्टमेंट कहाँ करते थे, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के बाद ओपनिंग स्टॉक ऐड करते थे, क्लोजिंग स्टॉक लेस करते थे। तो बट ऑब्वियस इसी के बेसिस पे हम लोग इसका रेट भी कैलकुलेट करेंगे। किसके बेसिस पे, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के बेसिस पे। तो देखो हमारे पास ऑप्शन दिया cost of goods manufactured divided by number of units manufactured, total manufacturing cost divided by number of units manufactured, cost of goods to be manufactured divided by number of units manufactured, cost of goods sold divided by number of units sold. तो इसका करेक्ट आंसर होगा A, cost of goods manufactured divided by number of units manufactured. Clear? Next, narrations are usually given at the end of, हम सबको पता है कि जो नरेशन है दैट इज एक जो ब्रीफ डिस्क्रिप्शन होता है किसी भी एंट्री का, वो कहाँ मिलता है, जर्नल एंट्री में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा C, each journal entry. Next, bank reconciliation is a part of auditors report, trial balance, cash book और none of these. But obvious none of these, क्योंकि बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट एक तरह का स्टेटमेंट है, मेमोरेंडम स्टेटमेंट है, जो कि किसी का भी पार्ट नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक स्टेटमेंट है जो डिफरेंस को रिकॉग्नाइज करता है between cash book and passbook. Clear? तो इसका करेक्ट आंसर होगा D, none of these.
Next, cost are classified into fix cost, variable cost, semi variable cost and it is known as. देखो जब हम किसी भी खर्चे को बेटा फिक्स कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट या सेमी वेरिएबल कॉस्ट इस बेसिस पे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो बेसिकली ये किसके बेसिस पे डिस्ट्रीब्यूशन है, वॉल्यूम के बेसिस पे, है ना, या फिर हम लोग कह सकते हैं चेंजेस इन एक्टिविटी। ये जो बेसिस डिसाइड किया गया है ये किसके बेसिस पे है, on the basis of volume और on the basis of changes in activity. Clear? तो देखो हमारे पास इसका करेक्ट आंसर है classification according to changing activity, that is B. अब आप लोग पूछोगे कि मैम फंक्शनल क्लासिफिकेशन पे क्या है, तो फंक्शनल क्लासिफिकेशन के बेसिस पे जो हमारी कॉस्ट है उसको डिस्ट्रीब्यूट किया गया है मैन्युफैक्चरिंग एंड प्रोडक्ट कॉस्ट में। इसके अलावा एक हमारे पास है कमर्शियल कॉस्ट। अगर हम बात करें एलिमेंट वाइज, तो एलिमेंट वाइज तो हम सबको पता है मटेरियल, लेबर एक्सपेंसेस, ये तीन बेसिस हैं खर्चे के। एंड लास्ट है क्लासिफिकेशन अकॉर्डिंग टू कंट्रोलेबिलिटी। तो कंट्रोलेबिलिटी के बेसिस पे दो तरह की कॉस्ट है, कंट्रोलेबल एंड अनकंट्रोलेबल। क्लियर? ये हमने इसलिए बताया क्योंकि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसे बहुत बार क्वेश्चन कवर करता है। तो कॉस्ट का क्लासिफिकेशन अलग अलग बेसिस पे देखना ज़रूरी है, but most of the time question यही पूछता है कि fix cost, variable cost and semi variable cost का क्या बेसिस है। तो उसका बेसिस क्या है बेटा, याद रखना चेंजेस इन एक्टिविटी और volume basis. Clear? Next, which of the following is true with respect to providing depreciation under diminishing balance method? तो हमेशा याद रखना कि जब हम लोग W D V that is written down value और डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड यूज़ करते हैं तो हमारा जो डेप्रीसिएशन का अमाउंट है वो क्या होता है बेटा, डिक्रीज करता है। क्लियर? तो देखो हमारे पास ऑप्शन क्या दिया है, the amount of depreciation keeps increasing, आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है। The amount of depreciation decreases while the rate of depreciation remains the same. The amount of depreciation and the rate of depreciation decrease every year. The amount of depreciation and the rate of depreciation increases every year. तो इंक्रीज तो हो ही नहीं सकता, और हमने साफ बताया था कि जो डेप्रीसिएशन अमाउंट है वो डिक्रीज करता है। क्या रेट हर साल डिक्रीज कर सकता है बेटा? नहीं कर सकता। अब एग्जाम्पल ले लो इसका यहाँ पे कि लेट्स से हमारे एसेट की वैल्यू है एक लाख और as per W D V rate है टेन परसेंट, तो इस पर first year depreciation ten one lakh पे लगेगा, दैट इज टेन थाउजेंड। अब मेरे पास रिटर्न डाउन वैल्यू कितनी बची, नब्बे हज़ार। अब अगले साल ये दस परसेंट किस पे लगेगा, नब्बे हज़ार पे, तो इसका नाइन थाउजेंड, तो कितना बैलेंस आ जाएगा, एटी वन थाउजेंड। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट तो सेम है, बट देखो डेप्रीसिएशन की अमाउंट क्या होगी, डिक्रीज होगी हर साल। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, B, the amount of depreciation decrease while the rate of depreciation remains the same.
Next, which of these is not a function of financial accounting? To depict a true and fair view of the financial position of the business, ये तो इसका फंक्शन है। To keep a systematic record of business transactions, ये भी इसका फंक्शन है। To portray gloomy picture of the business in order to evade tax liabilities और to provide financial information to the users of the financial statement, ये भी इसका फंक्शन है। तो पॉइंट सी देखो, इसमें लिखा है to portray gloomy picture of the business in order to evade tax liability. Gloomy picture मतलब क्या होता है कि अपने बिजनेस की हम ग्लूमी पिक्चर, दैट इज बिल्कुल उदास, बहुत ही खराब पोजीशन दिखा रहे हैं। और खराब पोजीशन से क्या होगा, सिंपली हम अपने बुक्स में लॉस दिखाएंगे या नेट प्रॉफिट को डिक्रीज करके दिखाएंगे। तो ऐसा हम क्यों करते हैं, ताकि टैक्स की लायबिलिटी से बच सके। तो क्या Financial Accounting का ये फंक्शन है? नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा C. Next, any revenue expense for which a separate fund is available will be. ये हमने ऑलरेडी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के discussion में बताया था कि अगर किसी भी एक्सपेंस के लिए अलग से कोई फंड बनाए तो हमेशा याद रखना कि अगर इनकम है तो उस इनकम को सेपरेट फंड में ऐड करेंगे और अगर खर्चा है तो उस खर्चे को सेपरेट फंड से लेस करेंगे। भले वो रेवेन्यू एक्सपेंस रेवेन्यू इनकम है, बट हम उसको कहाँ दिखाएंगे, बैलेंस शीट में, एंड उसका एडजस्टमेंट भी उस पर्टिकुलर सेपरेट फंड में होगा। क्लियर? तो इसका करेक्ट आंसर होगा C, capitalised and shown in the balance sheet. Next, which of the following is a real account? Basically real account में क्या आता है बेटा, असेट आता है। सैलरी क्या है, नॉमिनल अकाउंट है, ये हमें पता है। क्यों? क्योंकि ये खर्चा है और रूल हम सबको पता होगा नॉमिनल अकाउंट का। नहीं भी पता होगा तो हमने types of accounts and golden rule पे ऑलरेडी क्लास अपलोड की हुई है, उसकी लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्रोवाइड कर देंगे, वहाँ से आप पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेना, क्योंकि नो डाउट आपके एंट्रेंस एग्जाम में और आपके CMA Foundation एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन तो आता ही है। Next, bank account. Bank account basically क्या है, पर्सनल अकाउंट है, हम सबको पता है। क्यों पर्सनल अकाउंट है? क्योंकि बैंक अकाउंट कभी भी तो बैंक अकाउंट के नाम से नहीं खुलता, वो किसी पर्सन के नाम से खुलता है। नेक्स्ट, बिल्डिंग अकाउंट और गुडविल अकाउंट दिया है और ये दोनों ही क्या है बेटा, असेट है। बस इतना है कि ये टेंजिबल असेट है, ये इनटेंजिबल असेट है, बट है दोनों क्या, फिक्स्ड असेट। और ये दोनों ही किस कैटेगरी में आते हैं, रियल अकाउंट में। तो यहाँ आंसर क्या होगा, C and D both. Clear?